नमस्कार दोस्तों में हुआ अतूल और यह है Realme C11 दोस्तों आपको पता होगा कि इस फोन में आपको केवल 2GB ही रेम मिलती है इसका मतलब यह जो फोन है काफी फास्ट नहीं होगा जैसे आप एक्सपेक्ट करते हो अगर आपको लगता है कि आपका फोन स्लो चल रहा है या ल 2GB के रहेमें इसके बहुत काफी जाता है और आप इस एनीमेशन को कम कर दोगे तो जो फोन है वह अच्छे से काम करेगा जो एप से जल्डी ओपन होके जो Chaanks होगी उसके जल्दी जल्दी Open होती रहेगी लेकिन असके लिए आपको सेटिंक में क्या करना है तो आपकों सेट बार लगातार क्लिक करना है तो 7 बार क्लिक करने के बाद आपको जो पासवर्ड देव डालना है और इसके बाद आपको बैक आना है आपको additional settings में फिर additional settings में आपको option मिल जाएगा यहाप पे नीचे में developer option का आप यहाप देख सकते हो आपको developer option पे click करना है और यहाँ पे जो animation scale है यहाँ पे आप देख सकते हो यहाँ पे 3 animation scale है window animation scale, transition animation scale और animator duration scale आपको in scale को कम करना है ताकि animation अगर कम होता है तो आपका phone है वो अच्छे से ज़्यादा fast काम करेगा तो मैंने animation को 0.5x मतलब आधे पे रखा हुआ है जो scale है वो तो 3 का मैंने जो scale है आधे पे रखा हुआ है अब आप देख सकते हो जो phone है मेरा fast काम कर रहा है जो app से जली जली open हो रहे है आप यहाँ पे देख सकते हो तो इस तरह से आपको अगर यह option enable करना हो तो आपका phone काफी fast हो जाएगा पहले से ज्यादा अगर आपको इससे भी ज्यादा fast करना है आपके phone को तो आपको same procedure करनी है लेकिन इस बार आपको जो animation है totally off कर देना है तो मैंने जो 0.5x रखा है आपको उसे off कर देना है तो आप जैसे animation scale में जाते हो इन तीनो animation scale को आपको off कर देना है आप कर लिजिए off और इससे भी off तो आप कोई भी आपको यहाँ पे animation देखने नहीं मिलेगा बहुत यह fast आपका phone है जो है काम करेगा आप देख सकते हैं इस तरह से settings भी हो जली जली ओपन होगी कोई भी जो apps है वो भी जली जली ओपन हो जाएंगे यहाँ प्यापको कोई भी animation देखने नहीं मिलेगा तो इस तरह से आपका जो phone है वो पहले से जादा fast काम करेगा तो इस तरह से आप अपने realme c11 को fast कर सकते हो animation speed को कम करके तो अगर आपका कोई की सवाल हो दोस्तो तो आप हमें पूछ सकते हो इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद दोस्तो